कांग्रेस ने सो, सोशल मीडिया पर लोगों को जोड़ने के लिए एक अभियान चलाया है, जिसे लेकर के हरियाणा कांग्रेस के प्रभारी विवेक बंसल चंडीगढ़ पहुंचे और उन्होंने जमकर BJP पर निशाना साधा है। हमारे संवाददाता ने उनसे बातचीत की है, आपको सुनवाते हैं।
और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और हरियाणा प्रभारी विवेक बंसल हमारे साथ है, बातचीत करते हैं। सर, आज नया कार्यक्रम की शुरुआत हुई है, ज्वाइन कांग्रेस सोशल मीडिया, क्या रहेगा इसका रूपरेखा?
देखिए, ये ये रूपरेखा आपको जैसा बताया, हम हमारा प्रयास है कि हर जो खासतौर से हर पार्लियामेंट में हम लोग सौ के करीब ऑफिस बेयरर्स पदाधिकारीगण बनाएं सोशल मीडिया के, और हज़ार से ज़्यादा नए जो हैं हम सोशल मीडिया जो हैं योद्धा या वॉरियर्स का हम गठन करें। तो ये
ये इस Kisan Andolan को सर किस तरह देखते हैं आपके जो Kisan Andolan इस समय चल रहा है, क्योंकि जो तमाम जो BJP के नेता, चाहे मुख्यमंत्री की बात करें चाहे कृषि मंत्री की बात करें, वो कहते हैं ये अपना हित साधने के लिए आ रहे हैं, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लोग यहाँ आ रहे हैं और माहौल खराब करने की कोशिश।
देखिए, अब ये तो पहले तो इन्होंने ठीकरा कांग्रेस पार्टी पर या राजनीतिक दलों पर इन्होंने फोड़ा कि ये किसानों की कोई समस्या ही नहीं है। अब जब किसान ये मुद्दा और बड़ा होता जा रहा है, विकराल रूप धारण कर रहा है, तो अब ये ये कह रहे हैं कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश का कोई किसान नेता आकर अगर अपने अपने विचार रखना चाह रहा है, जो मुद्दा है उस विषय को और लोगों से साझा करना चाह रहा है, तो इस पे भी इन्हें आपत्ति है। क्या वो भारत का नागरिक नहीं है? क्या वो पाकिस्तान का नागरिक है? क्योंकि इनका जो बस चले या तो किसी को खालिस्तान से जोड़ देते हैं या किसी को पाकिस्तान से। तो या तो मुख्यमंत्री कहें कि ये असामाजिक तत्व हैं, ये देश विरोधी हैं, इनको नहीं आने दिया जाएगा। संविधान सबको अधिकार देता है अपनी राजनीतिक, अपनी सामाजिक, अपने जो मुद्दे हैं जनता के बीच में जाने का, चाहे वो किसी भी प्रदेश का हो और किसी भी देश के कोने में जा सकता है। ये इनका जो तंग नजरिया है ये इसको परिलक्षित करता है, इसको प्रतिबिंबित करता है कि ये हर चीज को बहुत संकीर्ण दायरे में देखना चाहते हैं और उसी का अनुपालन करना चाहते हैं।
सर, ये BJP का ये भी एक बड़ा आरोप है कि कांग्रेस जो है किसानों के कंधे पर बंदूक लगा कर अपनी जो सत्ता हासिल करने की कोशिश में है।
एक कहावत है ना, kettle calling the pot black, ये वही उसको ही सार्थक करता है, उसको ही उसकी ही पुष्टि करता है कि मुद्दा ये किसानों का, किसान समाज का अंग है और हम विपक्ष में हैं। अगर जो हमें मुद्दे सैद्धांतिक रूप से सही लग रहे हैं तो प्रमुख विपक्ष के रूप में हमें उसे नहीं उठाना चाहिए क्या? क्या हमें अपनी अपना अपने को उन मुद्दों से संबद्ध नहीं करना चाहिए? अगर हम महसूस कर रहे हैं कि ये कृषि बिल पूंजीपतियों के के को मद्देनजर रखते हुए उनके हितों को समक्ष रखते हुए उनका उनको पारित किया गया है और ये किसानों को का शोषण में और वृद्धि करेंगे। और हम या राहुल गांधी अगर इस बात को लेकर मुद्दा बना रहे हैं और हर कांग्रेसमैन, और मैं तो ये कहूँगा कि हर जो निष्ठावान नागरिक है इस देश का, भारतीय है, उसको इस आंदोलन में जोड़ना चाहिए, क्योंकि ये किसान वो वर्ग है जिसने देश को स्वाभिमान दिया है। 1966 की क्रांति, हरित क्रांति में हरियाणा और पंजाब या कोई भी जो किसानों का प्रमुख भूमिका रही है, आज उसको उस, उस क्रांति का अपमान किया जा रहा है। किस आत्मनिर्भर का नारा पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिया था और उस नारे को जो उसकी परिणति तक पहुंचाया किसान वर्ग ने 1966 की क्रांति। आज हम निर्यात करते हैं, चाहे वो <coughs> चीनी हो, दाल हो, चावल हो, उनका हम निर्यात कर रहे हैं। तो ये इन्होंने गौरव बढ़ाया। आज कहाँ हम लोग आ, वो आ, अमेरिका के आगे कटोरा लेके जाते थे, हमारा हम लोग चूंकि आत्मनिर्भर नहीं थे, आज हमारा आत्मविश्वास बढ़ाना, जब सक्षमता बढ़ती है, चाहे वो सैनिक सामयिक रूप से सैन्य क्षेत्र में या खाद्यान्न, ये भी एक इतना बड़ा इसने हमें गौरव दिया है, आत्मनिर्भर या आत्मविश्वास। हम आज हमें हमें ये विश्वास है कि अगर कहीं कोई ए, संकट आता है तो हमें और देशों के सामने ए, हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा, हम सक्षम हैं। आज हमारे पास जो खाद्यान्न है, आज हम साल दो साल बड़े मज़े से हम लोग जो हमारा पास जो भंडारण है, तो ये सब चीज़ें आज किसान ने हमें दी है। आज हम उसको तरह तरह की, चूंकि वो हमारी नीति से, हमारे कानून से वो सहमत नहीं है, तो आज उस उस पे आरोप लगाए जा रहे हैं, आज उस पे तरह तरह की बातें। अरे वो भी देश का नागरिक है, आप तो का तो बस चलता है, जो आपकी नीति से सहमत नहीं है वो पाकिस्तानी है, वो देश विरोधी है। आप देश विरोधी नहीं है। जो जो बासठ करोड़ किसान जो कृषि से जुड़ा हुआ है वो आज आंदोलित है, वो आज उद्वेलित है, आज आप उसके आंसू नहीं पूछना जा रहे, बल्कि कोशिश सब दोषारोपण उस पर मर रहे हैं कि वो कांग्रेस के हाथ में खेल रहा है, कि राकेश टिकैत साहब हरियाणा में क्यों आ गए, आप इस तरीके की बातें कर रहे हैं। अरे कहीं ना कहीं बड़ा दिल वो होता है जो अपनी गलती को स्वीकारता है। महात्मा गांधी के आप जीवन को देखिए, उन्होंने हमेशा अपने जीवन में, अपने विचारों में संशोधन करते रहे हैं। व्यवहारिक रूप से जब उसको उन्होंने दृष्टि गोचर किया उसे, तो संशोधन करते रहे हैं। जो उन्होंने बात दस साल पहले कही उसको उन्होंने महसूस किया। अगर उन्होंने जाति विरोध पहले अस्पृश्यता के खिलाफ उन्होंने कहा कि ये आंदोलन को प्रभावित करेगा अगर इसको छेड़ा, पर 10 वर्ष बाद 1931 में वो खुद निकले इसके। तो समय समय पर तो बड़ा हृदय मेरा, मैंने ये उदाहरण इसलिए दिया कि उससे कहीं ना कहीं एक तरफ तो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को भी आप लोग स्मरण करते हैं, उनकी विरासत को, दूसरे उनके विपरीत महात्मा गांधी ने ही नारा दिया था कि इस देश की जो आत्मा है गांव में बसती है। ये कहा था कि नहीं, गांव में कौन होता है? किसान होता है। तो आज उसकी जो आत्मा आज रो रही है, देश की आत्मा, और हमारे आदरणीय मोदी जी मन की बात कर रहे हैं, दुनिया भर की बात कर रहे हैं, उन किसानों, अरे बात तो तब थी आप विलक्षण प्रतिभा के धनी कहे जाते कि आप यहाँ सिंघू बॉर्डर पर पहुंच जाते कि मेरे भाई हैं और उनसे दिल खोल के उनके साथ बैठ के बात करते।
सर मोदी जी तो कह रहे हैं कि एमएसपी है, एमएसपी रहेगी, इस चीज़ की गारंटी देते किसानों की, वो सोच रहे हैं।
अरे वो तो वो तो वो तो ये भी कह रहे थे कि नोटबंदी कितनी वो है, वो तो ये भी कह रहे थे कि कोरोना 21 दिन में हम खत्म कर देंगे, 18 दिन में महाभारत खत्म हुई थी, क्या कोविड आज तक खत्म हो गया? तो इनके बातों में विश्वास नहीं रहा है आम जनता को। तो ये ये जो कह रहे हैं कि एमएसपी कहाँ से है, एमएसपी ये तो पूंजीपतियों के जो बिचौलिए हैं उनके माध्यम से शोषण और उनका होगा, जो छोटे किसान हैं, जो 2 हेक्टेयर से कम, वो वो किसान सबसे ज्यादा उसका प्रताड़ना, उसकी प्रताड़ना होगी ना। जो अस्सी प्रतिशत तो किसान वो है जो बिचौलिए के माध्यम से मंडी सिस्टम मंडी सिस्टम अगर समाप्त होगा तो वहां पे भी रोजगार समाप्त होगा। आज रोजगार के वैसे ही आज किस तरीके से रोजगार का सृजन या ये विलुप्त हो रहे हैं रोजगार आज आज की तारीख में।
सर अविश्वास प्रस्ताव की कांग्रेस बात कर रही है, पहले प्रस्ताव लेके BJP के जो नेता हैं या सरकार है वो ये कह रही है प्रस्ताव लेके जरूर आते हैं, जैसे पहले किसानों के लिए चर्चा चाहती थी जो सरकार है BJP, लेकिन कांग्रेस जो है वो भागी और ये वाला अविश्वास प्रस्ताव आएगा तो हो सकता है इस पर भी चर्चा से भाग जाए।
कहाँ आप प्रदेश स्तर पर कह रहे हैं, पहले केंद्र स्तर पर? केंद्र स्तर, प्रदेश स्तर पर।
मैं प्रदेश स्तर।
अब अब ये तो अब मैं इस पे क्या कहूँ भैया, आप अगर आ, आ, जो आप कह रहे हैं आप करके देख लीजिए ना, आप बुलाइए, अविश्वास प्रस्ताव स्वीकार कीजिए और आप, आप जो है विधानसभा का आहूत कीजिए।
तो किस आधार पर अविश्वास प्रस्ताव लाना चाहती है कांग्रेस प्रदेश में?
देखिए अब ये तो ये हम क्यों सार्वजनिक करें, जब ये अविश्वास प्रस्ताव ला रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपको ये महसूस होना चाहिए हम लोग आ, आ, इस बात को लेके आशान्वित है कि हमारा ये अविश्वास प्रस्ताव पारित होगा।
संगठन भी जो है उसकी अभी विस्तार की काफी लंबे समय से जो है अब मांग उठती रही है, तो उस पर कैसे?
देखिए लंबे समय से कहा, मैं तो पा, पांच महीने भी नहीं हुए मुझे, अब अब तो मैंने कहा है ना, अविलंब हम इसे कर रहे हैं, जो भी समय लग रहा है लग रहा है, इसे जल्दी हम कर देंगे।
शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो ये थे कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और हरियाणा कांग्रेस प्रदेश के प्रभारी विवेक बंसल, जिन्होंने कई विभिन्न मुद्दों पर हमारे साथ चर्चा की। कैमरामैन करमवीर वालिया के साथ ANB news के लिए अभिषेक तक्षक, चंडीगढ़।